नमस्कार बच्चों, राज्य शिक्षा शोध एवं प्रशिक्षण परिषद Bihar Patna में आपका स्वागत है। पिछले क्लास में हम लोगों ने ट्रिग्नोमेट्री का क्वेश्चन देखा था, उसी को आगे जारी रखते हुए यहाँ हम लोग क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन है, if tan of angle A plus B equal to root three and root three tan of angle A minus B equal to one. यदि tan A plus B root three है तथा root three tan of angle A minus B one है तो कोण ए और बी का मान निकालें। सॉल्यूशन आइए देखा जाए। दिया हुआ है since tan of angle A plus B equal to root three, ठीक है, therefore tan of angle A plus B, इधर देखिए बच्चों tan है, ठीक है, तो इधर भी tan होना चाहिए, तो tan कितना का मान रूट थ्री होता है, हम लोग पिछले क्लास में देखा था tan सिक्सटी डिग्री, कितने का होता है tan सिक्सटी डिग्री। तो a plus B कितना हो गया सिक्सटी डिग्री। ये चीज़ ध्यान में रखिएगा, ऐसा मत समझिएगा कि इनटू में है ये, तो ये tan और ये tan कट गया, ऐसा नहीं होता है, ये इनटू में नहीं है, ये इसका एंगल है, ठीक है, ये कभी भी इसको ऐसे कैंसिल आउट नहीं करना है, ये बात ध्यान में रखना है, ठीक है। तो यहाँ से a plus B कितना है बच्चों सिक्सटी डिग्री, ये हुआ समीकरण एक। दूसरा क्या दिया हुआ था, root three into tan of angle A minus B equal to one, therefore tan of angle A minus B कितना हो गया, ये इधर न्यूमरेटर में है, दूसरे साइड जाएगा तो क्या होगा डिनोमिनेटर में, तो रूट थ्री न्यूमरेटर में, दूसरे साइड गया डिनोमिनेटर में, one by root three tan of angle A minus B, tan कितना का वैल्यू वन बाई रूट थ्री होता है, पिछले क्लास में हम लोगों ने देखा था tan थर्टी डिग्री। यहाँ से क्या आ गया ए माइनस बी क्या आ गया बच्चों थर्टी डिग्री, ये हुआ समीकरण दो। ए माइनस बी कितना आ गया थर्टी डिग्री, ठीक है। अब इसको हम लोग सॉल्व कर लीजिए, a plus B equal to sixty equation first और a minus B equal to thirty equation second, ठीक है। अब यहां से देखिए ये दोनों को ऐड कर दीजिए, तो ये प्लस बी और ये माइनस बी कैंसिल हो गया बच्चों, टू ए इक्वल टू कितना हो गया नाइन्टी, तो ए इक्वल टू कितना हो गया forty five, A equal to forty five. अब putting the value of Putting the value of a in equation, जिसमें रखना हो फर्स्ट सेकंड, जिसमें इच्छा करे आप रख सकते हैं। We get, हमने यहाँ वन में रख दिया तो ए, ए के जगह फोर्टी फाइव है, आया है, आया है ना, ए के जगह forty five plus B equal to sixty, तो बी बराबर कितना हो गया बच्चों, सिक्सटी माइनस फोर्टी फाइव है ना, ये हो गया पंद्रह। यानी पूछा जा रहा था ए और बी, तो ए आ गया हम लोगों का फोर्टी फाइव एंड बी आया फिफ्टीन। अब देखिए हम लोग का ये आंसर सही है गलत है। देखिए forty five plus fifteen sixty, forty five minus fifteen thirty, यानी हम लोग का ये आंसर सही है। समझिए, इसको नोट कर लीजिए। आइए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। If root three tan two theta equal to three and, कह रहा है यदि root three tan two theta बराबर थ्री है तथा थीटा कहाँ से कहाँ, जीरो से बड़ा और नब्बे से छोटा, यानी किस क्वाड्रेंट में गया, फर्स्ट क्वाड्रेंट में गया, ठीक है, या थीटा क्या है, न्यूनकोण हो गया। तो कहता है फाइंड द वैल्यू ऑफ, तो मान किसका निकालना है, three root three cos theta plus two sine theta minus six tan square theta. Solution में आइए देखिए, यही क्वेश्चन में दे दिया है, since root three tan two theta equal to three, therefore tan two theta equal to three, numerator में है, दूसरे साइड गया तो डिनोमिनेटर में हो गया। अब रूट थ्री से तीन कितने बार में बच्चों कटेगा, रूट थ्री बार में, यानी कितना हो गया रूट थ्री। इधर टेन है, टेन टू थीटा बच्चों, तो टेन है तो इधर भी टेन ही देखा जाएगा। टेन कितना का वैल्यू रूट थ्री होता है, इसको पहले लिख लीजिए रूट थ्री। टेन कितना का वैल्यू रूट थ्री होता है हम लोग जानते हैं कितना, सिक्सटी डिग्री, पिछले क्लास में देखा था हम लोगों ने, ठीक है। टू थीटा कितना हो जाएगा सिक्सटी, तो थीटा कितना हो गया बच्चों thirty degree, sixty by two thirty degree, ठीक है। अब जो है हम लोगों को थीटा निकल गया, और ये थीटा क्या दिया होता है क्वेश्चन में, देखिए जीरो से बड़ा और नब्बे से छोटा, तो तीस जीरो से बड़ा और नब्बे से छोटा है ना, तो यही थीटा आ गया, न्यून कोण है। अब आइए now Three root three cos theta plus two sine theta minus six tan square theta, इसका वैल्यू हम लोग को निकालना है बच्चों। तो three root three cos theta की जगह कितना आया था, थर्टी डिग्री, तो यहाँ रखेंगे thirty degree plus two sine thirty minus six tan thirty whole square. Clear. अब बोलिए कॉस थर्टी का वैल्यू आप जानते हैं root three by two, sine thirty का वैल्यू वन बाई टू और tan थर्टी का वैल्यू कितना, वन बाई रूट थ्री। ये हम लोग पिछले क्लास में देखे थे, ठीक है। अब आइए root three into root three three हो गया और थ्री इंटू थ्री नाइन, तो ये नाइन बाई टू हुआ बच्चों। ये टू और टू तो कैंसिल हो गया है ना, तो ये कितना हो गया, वन हो गया, माइनस सिक्स इंटू वन का स्क्वायर वन और रूट थ्री का स्क्वायर थ्री, तो थ्री टू जा सिक्स आ गया है ना। कितना हुआ ये nine by two plus one minus two, LCM two, nine plus two minus four, eleven minus four by two, seven by two. यही हम लोग का क्या हुआ, आंसर आ गया। ठीक है, समझ में आई बात, इसको नोट कर लीजिए। आइए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सॉल्व फॉर थीटा। थीटा कहाँ से कहाँ तक है, जीरो से बड़ा और नब्बे से छोटा, ठीक है। तो कहता है, पहले तीन क्वेश्चन है इसमें देख लीजिए। पहला क्वेश्चन है sine square theta minus one by two sine theta equal to zero. तो बारी बारी से आइए देख लिया जाए। पहला यहाँ दे दिया है, क्या दिया है, जीरो जो है, थीटा जो है जीरो से बड़ा है और नब्बे से छोटा है, ठीक है। First sine square theta minus half sine theta equal to zero, clear. अब यहाँ देखिए एलसीएम कितना हो गया, टू, तो यहाँ क्या हो जाएगा, two sine square theta minus sine theta equal to zero हो गया, क्लियर। अब ये देखिए इधर ये डिनोमिनेटर में है, दूसरे साइड जाएगा न्यूमरेटर में, तो न्यूमरेटर में दूसरे साइड जीरो है, तो जीरो इंटू टू कितना होता है, जीरो हो गया, जीरो इंटू टू जीरो हो गया। अब यहाँ देखिए साइन थीटा कॉमन ले लीजिए, तो यहाँ क्या बच गया, two sine theta minus one equal to zero, ठीक है। अब आइए यहाँ पर either sine theta equal to zero और two sine theta minus one equal to zero. ये, ये दो ठो है फैक्टर, एक एक फैक्टर साइन थीटा, दूसरा है two sine theta minus one equal to zero. या तो ये जीरो होगा या ये जीरो होगा, दोनों में से कोई जीरो होगा, है ना, या दोनों जीरो होगा, ठीक है। अब आइए साइन थीटा है तो कितना हो जाएगा यहाँ, साइन यहाँ जीरो है, देख रहे हैं ना, तो जीरो कब होता है साइन में, जब साइन जीरो हो, यानी थीटा बराबर क्या आ गया बच्चों, जीरो। यहां से तो ये आ गया। अब यहां से देखिए two sine theta minus one है, दूसरे साइड गया तो क्या हो जाएगा, प्लस वन। टू इधर क्या है, न्यूमरेटर में है, तो दूसरे साइड जाएगा तो क्या हो जाएगा, डिनोमिनेटर में, अंश में है इधर तो दूसरे साइड जाएगा तो हर में होगा ना, तो हर हो गया। अब आप ये बताइए साइन थीटा का वैल्यू वन बाई टू कब होता है, जब साइन का वैल्यू क्या हो जाए, हम लोगों के तीस हो जाए, ठीक है। तो यहां से क्या निकल गया, थीटा बराबर थर्टी, थीटा बराबर थर्टी। तो एक ये हुआ थीटा बराबर, या तो जीरो हो जाए तब ये पूरा फैक्टर जीरो होगा बच्चों, ठीक है, या थीटा का वैल्यू क्या आ जाए, थर्टी आ जाए, तब ये पूरा वैल्यू क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो एक आंसर यहाँ थीटा इक्वल टू जीरो आया और एक थीटा इक्वल टू थर्टी आया। अब ये दोनों होता, लेकिन यहाँ कंडीशन दिया हुआ है, देखिए थीटा क्या है, जीरो से बड़ा और नब्बे से छोटा, तो ये तो जीरो से आ गया, तो ये क्या हो जाएगा हम लोग का, अमान्य, रिजेक्टेड, ये हो गया रिजेक्टेड, यानी थीटा बराबर फाइनल आंसर क्या हुआ, ये हुआ दस, थीटा बराबर थर्टी, यही हुआ हम लोग का आंसर। इसको नोट कर लीजिए। अब आइए बच्चों नंबर टू क्वेश्चन को देखिए।
Two sine square theta minus two cos theta equal to one by two. अब देखिए यहाँ दो है, एक साइन है एक कॉस है, तो दोनों को एक रूप में पहले बना लीजिए। तो साइन को कॉस में कन्वर्ट कर लिया जाए, तो two one minus cos square theta minus two cos theta equal to one by two, bracket तोड़िए, two minus two cos square theta minus two cos theta equal to one by two. इसको उधर ले जाइए, उसको इधर ले आइए, तो कितना हो गया two cos square theta plus two cos theta, है ना। और ये इधर आया तो two minus one by two यानी थ्री बाई टू, ठीक है। Two cos square theta plus two cos theta minus three by two equal to zero. LCM कितना हो गया बच्चों, two, four cos square theta plus four cos theta minus three zero, four cos square theta plus four cos theta minus three equal to zero. ये डिनोमिनेटर में टू दूसरे साइड जाएगा तो न्यूमरेटर में मल्टीप्लाई होगा, जीरो इंटू टू जीरो हो गया, ठीक है। अब यहीं देखिए, अब ये क्वाड्रेटिक में है, कॉस थीटा किस चीज में है, क्वाड्रेटिक में। तो क्वाड्रेटिक का आप जानते थे, क्या जानते थे, या वैसे कर लीजिए। ये कितना हो गया, फैक्टराइजेशन भी कर सकते हैं आप, फोर थ्री जा ट्वेल्व, तो क्या कीजिएगा कि ट्वेल्व आ जाए फैक्टर, सिक्स और टू कर लिया जाए तो सिक्स टू जा ट्वेल्व हो जाएगा, और सिक्स में से टू गया तो फोर भी आ जाएगा, यानी यहाँ से फैक्टर ले सकते हैं हम लोग। इसको तोड़ लिया जाए, four cos square theta six cos theta minus two cos theta minus three equal to zero. देखिए सिक्स में से टू गया फोर आ गया, इसको मल्टीप्लाई कीजिएगा तो माइनस बारह कॉस स्क्वायर थीटा, इसको इसको मल्टीप्लाई किए थे माइनस बारह कॉस स्क्वायर थीटा आ गया, यानी हम लोग का ये ठीक है। अब इसमें क्या कॉमन ले लीजिएगा, टू कॉस थीटा कॉमन ले लीजिए, क्या बच गया बच्चों, two cos theta plus three बच गया, और यहाँ माइनस वन कॉमन ले लीजिए, तो क्या बच गया, two cos theta plus three equal to zero. अब two cos theta plus three common ले लीजिए तो यहाँ क्या बच गया, two cos theta minus one equal to zero. ठीक है, दो फैक्टर आया, two cos theta plus three into two cos theta minus one, या तो ये जीरो होगा या ये जीरो होगा या ये जीरो होगा या ये जीरो होगा या दोनों जीरो हो सकता है। ठीक है, तो यहाँ लिखेंगे either two cos theta plus three equal to zero और two cos theta minus one equal to zero बच्चों लिखेंगे। अब यहां से आइए देखिए, two cos theta equal to क्या हो जाएगा, माइनस थ्री हो जाएगा। ठीक है, और ये कॉस थीटा क्या हो जाएगा बच्चों, माइनस थ्री बाई टू। ठीक है, तो ये हम लोग का निगेटिव आ रहा है बच्चे, तो ये निगेटिव जो है ये किस क्वाड्रेंट में है, ये थीटा जो है हम लोग पिछले क्लास में देखे थे कि जीरो से नब्बे फर्स्ट क्वाड्रेंट में, ठीक है, और फर्स्ट क्वाड्रेंट में all trigonometric ratios are positive होता है, लेकिन सेकेंड में कॉस क्या होता है, निगेटिव होता है, और थर्ड में होता है, और सेकेंड और थर्ड का क्या होता है, नब्बे से एक सौ अस्सी और एक सौ अस्सी से दो सौ सत्तर, यानी एक सौ अस्सी से लेके दो सौ सत्तर में कॉस निगेटिव होता है, इसलिए ये हम लोगों का बच्चों रिजेक्ट हुआ, अमान्य हो गया। ये वैल्यू नहीं लेंगे, क्यों नहीं लेंगे, क्योंकि यहाँ दे दिया है थीटा क्या होना चाहिए आपका फर्स्ट क्वाड्रेंट में। ठीक है, अब आइए यहाँ टू कॉस थीटा, इधर माइनस है, उधर जाके दूसरे साइड क्या हो जाएगा plus, cos theta equal to बच्चों बोलिए क्या हो जाएगा, one by two cos theta equal to cos कितना का वैल्यू वन बाई टू होता है बताइए, हाँ कॉस साठ डिग्री का वैल्यू, कॉस साठ डिग्री का वैल्यू हम लोगों ने देखा था पिछले क्लास में कितना होता है वन बाई टू, यानी थीटा बराबर कितना हो गया हम लोग का सिक्सटी डिग्री। समझ में आ गई बात? ठीक है, इसको नोट कर लीजिए, यही आंसर हुआ। आइए बच्चों नंबर थ्री देख लीजिए।
ये तो दिया हुआ ही है, theta lies between zero to ninety, ठीक है। अब आइए थर्ड क्वेश्चन है बच्चों, tan square theta plus three equal to three sec theta, ठीक है। हम लोग एक रिजल्ट पिछले क्लास में देखा था, क्या देखा था, sec square theta minus tan square theta equal to क्या होता था, वन होता था। तो क्या हो जाएगा, टेन स्क्वायर थीटा की जगह क्या लिखिएगा, sec square theta minus one, ठीक है, प्लस थ्री, और ये दूसरे साइड है, लेफ्ट साइड लाइए राइट साइड से, प्लस तो माइनस हो गया। ये हम लोग पढ़े थे बच्चों, sec square theta minus tan square theta equal to one, उसी का हम लोगों ने यहाँ पर प्रयोग किया। टेन स्क्वायर थीटा की जगह क्या हो जाएगा, sec square theta minus one हो गया, ठीक है। यहाँ से अब बोलिए क्या, क्या लिखिएगा, sec square theta minus three sec theta, और ये क्या हो जाएगा, थ्री टू ना हो गया, प्लस टू हो गया, माइनस वन प्लस थ्री, ठीक है। अब बोलिए ये तो क्वाड्रेटिक है बच्चों, तो sec square theta two sec square है तो minus two sec theta minus sec theta plus two equal to zero, minus two और माइनस वन माइनस थ्री, और माइनस इसको मल्टीप्लाई कीजिएगा तो plus two sec square theta आ गया, ठीक है। कॉमन क्या लीजिएगा यहाँ पर, देखिए सेक स्क्वायर थीटा है माइनस सेक थीटा एक साथ रख लीजिए और इसको उधर ले जाइए, minus two sec theta plus two equal to zero. Sec theta common लीजिए तो यहाँ क्या हो जाएगा बोलिए, सेक थीटा माइनस वन, यहाँ क्या लीजिएगा बोलिए, टू कॉमन ले लीजिए, माइनस टू कॉमन ले लीजिए, तो यहाँ बच गया sec theta minus one equal to zero, नहीं minus two sec theta minus minus plus हो गया। अब यहाँ कॉमन क्या ले लीजिएगा, सेक थीटा माइनस वन और यहाँ sec theta minus two equal to zero, clear, ठीक है। अब यहाँ आइए, either sec theta minus one equal to zero और sec theta minus two equal to zero, ठीक है, sec theta equal to one सेक थीटा का वैल्यू वन कब होता है बच्चों बताइए? सेक जीरो, सेक जीरो का वैल्यू क्या होता है? वन होता है। ठीक है, तो थीटा बराबर क्या हो गया? जीरो हो गया। ठीक है, अब जीरो क्या है यहाँ पर देखिए, जीरो से थीटा क्या है? बड़ा है, तो ये तो रिजेक्टेड हो गया, ये जो जीरो तो होगा नहीं, रिजेक्टेड हो गया। क्यों हो गया? क्योंकि जीरो से क्वेश्चन में दे दिया है थीटा क्या है? बड़ा है। थीटा यहाँ पर देखिए क्या है? बड़ा है जीरो से, इसलिए जीरो नहीं होगा। अब यहाँ ये सेक थीटा इक्वल टू क्या हो जाएगा? टू हो जाएगा। सेक थीटा का वैल्यू टू कब होता है? सेक कितना का वैल्यू बताइए? Sec sixty degree, cos sixty degree कितना होता था? वन बाई टू, तो उसका रेसिप्रोकल क्या हो जाता है? सेक सिक्सटी क्या हो जाएगा? टू हो जाएगा। तो यहाँ से थीटा बराबर क्या हो गया बच्चों? सिक्सटी डिग्री। ठीक है, ये सिक्सटी डिग्री देखिए जीरो और नब्बे के बीच है ना, तो यही हुआ हम लोगों का फाइनल आंसर, यानी थीटा बराबर क्या हो गया? सिक्सटी डिग्री। समझ गए होंगे, इसको नोट भी कर लीजिए। देखिए बच्चों, क्वेश्चन है फ्रॉम that ज्वाइनिंग फिगर, मतलब ये जो फिगर दिया हुआ है इसी से हम लोग को निकालना है एसी की लंबाई। एसी की लंबाई ये दिया हुआ है ए बी सी, कोण बी तीस डिग्री, कोण डी पैंतालीस डिग्री, और ये जो सी है बच्चों ये है नाइन्टी डिग्री। ठीक है, और बी डी जो है कितना है? फोर्टी मीटर। तो हमसे पूछा जा रहा है एसी की लंबाई। क्लियर? ठीक है, तो मान लिया जाए, सॉल्यूशन में आइए, let C D equal to x metre मान लिया, सी डी क्या है? एक्स मीटर है। Then triangle A B C में आइए, ए बी सी में ये रेफरेंस एंगल हो गया थर्टी, तो इसके लिए perpendicular A C, base B C और हाइपोटेनस ए बी। तो टेन थर्ड हम लोग को निकालना है ए सी, यानी कि, और ये दिया हुआ है, यानी परपेंडी और बेस में रिलेशन किसका होता है? टेन का। तो यहाँ लिखेंगे tan of angle thirty degree, tan of angle thirty degree equal to A C upon BC है ना। AC कितना है बच्चों, AC तो निकालना ही है हम लोग को, ठीक है। और BC क्या हो जाएगा बोलिए, देखिए यहां से BD plus BD plus DC, AC upon BD plus DC 40 plus x। Tan thirty का वैल्यू आप जानते हैं कितना होता है, one by root three, AC upon forty plus x, ठीक है। तो यहां से AC कितना आ गया बच्चों, forty plus x upon root three आ गया ना, ठीक है, ये हो गया। अब इन ट्रायंगल, यहाँ इन लिख दीजिए, इन ट्रायंगल, इन ट्रायंगल किस में आइएगा, ए डी सी में, ए डी सी में tan forty five, tan forty five equal to क्या हो जाएगा, देखिए इसके लिए भी परपेंडिकुलर ए सी, ए सी और ये हो गया हम लोग का डी सी बेस, है ना, क्लियर। तो tan forty five one होता है ए सी, और ये हो गया हम लोग का क्या, डी सी, डी सी को हम लोग एक्स माने थे, यानी ए सी बराबर यहाँ से क्या हो गया, एक्स आ गया, समझ रहे हैं, ठीक है। इसको बच्चों वन ले लिया जाए और इसको टू, ठीक है। From equation first and second, from equation first and second it follows that, समीकरण एक और दो से देखिए दोनों का लेफ्ट इक्वल है तो राइट भी बच्चों इक्वल होगा। तो क्या लिखेंगे हम लोग, 40 plus x equal to sorry by root three equal to x. कोई दिक्कत नहीं। चलिए अब यहां से क्या हो जाएगा, root three x equal to forty plus x, इधर लाइए कितना हो जाएगा, root three x minus x equal to forty, ठीक है। एक्स कॉमन लीजिएगा तो कितना आ जाएगा, root three minus one equal to forty. Clear.
अब यहाँ से देखिए बच्चों, x इक्वल टू क्या आ जाएगा बोलिए, forty by root three minus one. तो रूट थ्री के जगह यहाँ लिख दीजिए root three minus one, rationalise कर दीजिए, रूट थ्री प्लस वन और ये रूट थ्री प्लस वन कितना आ गया, x equal to forty into root three plus one. अब यहाँ देखिए a minus b into a plus b है, तो a square minus b square हो जाएगा, रूट थ्री का स्क्वायर थ्री बच्चों, और ये वन हो गया, तो कितना हो गया x equal to forty into root three plus one by two. Two से फोर्टी कितने बार में काटेंगे, ट्वेंटी बार में, तो x इक्वल टू ट्वेंटी और रूट थ्री का वैल्यू आप जानते हैं वन पॉइंट सेवन थ्री टू होता है, और नहीं तो यहाँ भी आप छोड़ सकते हैं twenty into root three plus one भी छोड़ सकते हैं, ठीक है, और नहीं तो करना चाहे तो ये भी कर सकते हैं। तो ये कितना हो गया twenty into two point seven three two, multiply कीजिएगा बच्चों तो आएगा चौंसठ चौवन चौंसठ चौवन जीरो दशमलव तीन वन टू थ्री, यानी fifty four point six four. X का वैल्यू क्या आ गया fifty four point six four. अब यहाँ देखिए एक्स ए सी आया था, है ना, ए सी बराबर क्या था, एक्स था, इसलिए ए सी बराबर क्या हो जाएगा fifty four point six four metre. यही हम लोग को निकालना था, लेंथ ऑफ ए सी। तो ए सी का कितना आ गया लेंथ 54.64 मीटर। यही हम लोग का बच्चों आंसर हो गया। इसको नोट कर लीजिए। तो बच्चों हम लोगों ने ये प्रश्न आज देखा, उम्मीद है कि आप लोग को समझ में आया होगा। तब तक के लिए नमस्कार, स्वस्थ रहिए।